चलो ये एक क्वेश्चन है, इसमें कहता है कि radio transmitter operate of a frequency. अगर एक ट्रांसमीटर है जो ये एक ट्रांसमीटर है जो सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा है, रेडिएशन ट्रांसमिट कर रहा है, तो रेडिएशन अगर ट्रांसमिट कर रहा है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और उसमें फोटॉन्स है। तो इसकी जो radio transmitter operate फ्रीक्वेंसी, तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 800 किलो हर्ट्ज है, ठीक है। हम सबको पता है कि अगर कोई ऑसिलेशंस है तो सोर्स की फ्रीक्वेंसी ही उसको मिल जाती है, तो वो इतनी फ्रीक्वेंसी के फोटॉन्स यहाँ से बाहर आ रहे हैं। अब ये कहता है इसका पावर भी दिया हुआ है, तो पावर कितना है, 10 किलो वाट है। तो ये कहता है कि number of photons emitted per second, तो जो ये ट्रांसमीटर है कितना फोटॉन्स निकाल रहा है, समझना, तो कितने फोटॉन्स निकाल रहे हैं, तो इन फोटॉन्स की फ्रीक्वेंसी यही होगी। तो हमें डायरेक्ट फार्मूला याद है, number of photons emitted per second power P lambda upon H C के इक्वल होता है। तो ये आप रिलेशन याद ही कर लो ना, तो ये आ जाएगा पावर पी और एच सी अपान लैम्डा। तो एच सी अपान लैम्डा क्या है यार, पावर पी ये क्या है, एनर्जी है, और मैं पावर पी एनर्जी को एच न्यू भी तो लिख सकता हूँ। तो ये वाला रिलेशन ये है number of photons per second, ये यहाँ पे लगेगा रिलेशन, क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, सारी चीज़ें दिया हुआ है। अब यहाँ पर अगर मैं ये सारी कहानी रखूँगा तो यहाँ से सॉल्व करके आ, आएगा पावर कितना है 880 और एक किलो है 10 की पावर 3, और डिवाइड कर दूंगा मैं 6.6 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर प्यारे बच्चों। और फ्रीक्वेंसी देखोगे यहाँ से फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी है और 10 किलो है तो 10 की पावर 3। तो जब ये पूरा कहानी सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व कर लेना, देख लेना ये कितना आ जाता है, दैट इज ये सॉल्व करने के बाद आ जाएगा 1.72 इंटू टेन की पावर 31। तो इतनी, जो मतलब ए ऑप्शन सही है। तो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नीट के लास्ट, लास्ट क्वेश्चन था। इसमें बहुत सारा क्वेश्चन मैं सॉल्व किया हूँ। आप अपना क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करते रहो, मोटिवेटेड रहो, एनर्जेटिक रहो और अपना अच्छे से पढ़ाई करते रहो, अपना ड्रीम कंप्लीट करो। Thank you, bye bye, take care.